हलो सूपर इन्वेस्टर्स आज मार्केट में जबरदस तीजी थी उसके बावजूद भी वारी में आज हमें फिर से गिरावट देखने को मिली और वारी ने तोड़ दिया 200 डेज मुविंग एवरेज का सपोर्ट 200 डेज मुविंग एवरेज का 200 डेज में का जो एक सपोर्ट था उसको ब्रेक करकर वारी का शेर नीचे चला गया और जाप पहुचा है 1404 रुपीज पर जो की काफी निराशा जनक है डिसपोइंटिंग है और इसलिए मैं बार बार हर वीडियो में बता रहा हूँ आप लोगों को कि जब तक स्टॉंग रिवर्सल आता नहीं है या कोई बड़ी न्यूज या अपडेट आती नहीं है जब तक वारी में एवरेजिंग करना या फ्रेज बाइंग करना शॉट टर्म के लिए ये कोई मतलब नहीं है क्योंकि फंड ब्लॉक हो जाएंगे और शेर अभी थोड़ा सा डाउन टेंड में चल रहा है टेक्निकली आरेसाय भी और सोल जोन में है 34 के आरेसाय पर है वाली का शेर फिर भी इसमें बाइंग नहीं आ रही है आज उम्मीद थी कि मार्केट में इतनी अच् पाया और फिर से नीचे चला गया और अब तो 200 डेज बूइंग एवरेज के सपोर्ट को भी तोर दिया है अब स्टॉंग सपर्ट जो है वारी का वह 1300 रुपीज के आसपास है 13 रुपए के आसपास शेर ने बाउंस लेना चाहिए ऐसा लगता है अगर उसको भी तोर दिया तो और भी नीचे जा सकता है तो जब तक स्टॉंग बाउंस होता नहीं है short term के लिए बाए करना कोई मतलब नहीं है बट long term के हिसाब से हैं तो ठीक है बट अभी भी long term के हिसाब से भी देखा जाए तो एक बार शेर को bottom ore होने देना चाहिए उसके बाद में सोचना चाहिए बट अभी स्टेंथ नहीं है और थोड़ा सा हो सकता है बाउंस लिया भी शेर ने तो ज्यादा स्टेंथ थिक नहीं पाएगी और हो सकता है फिर से प्रॉफिट बुकिंग आ या सेल ओफ वाजा है तो देखते हैं वारी में क्या होता है बट प्रॉलम यह हो गया है कि अभी भी वैल्यूएशन नाइंटी के पीपर है जो की मार्केट के हिसाब से अभी भी महिंगा है ऐसा लग रहा है जिसके कारण शेर में तेजी आने को तयार नहीं है और कोई बड़ ऐसा मुझे लगता है बाकि आप भी स्टेडी करके इसके बारे में डिसीजन ले सकते हो और फ्रेंड्स अगर आपको शॉट टर्म के लिए रॉकेट शेर या लॉन टर्म के लिए मल्टि बैगर शेर चाहिए होगा तो आप वाट्सअप करके पूश सकते हो 954585 0000 इस नमब पर तैंक ये फ्रेंग्स